बड़ी सही बात बोली, जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे, उसी लेवल तक मदद की, देखिए, ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंग्रिस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी, ये चुनाओ हम पीजेपी, एक राजनेतिक दल, हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स, हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नन्स का स्ट्रक्चर है, इंटेलिजन्स एजन्सीज, CBI, ED, ये सब, आधी जुडिशरी, इन सब के खिलाफ हम लड़े थे, क्योंकि इन सब संस्ताओं को, इन सब इं speakers जी ने और अमित शाह जी ने, captured करा, धमकाया, डराया, पर इसकी तो मैं बात करता रहता हूँ, आपको मतलब, क Whatsva Packifier कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और ऊस susceptible को काफी लोगों ने किया, काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया, और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊं तो मेरे mind में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे mind में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टि के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजें की सबसे पहले हमने इंडिया गड़बंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो विशिस थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गड़बंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात कॉंग्रेस पार्टी ने क्लैरिटी से हिंदुस्तान को एक निया विजिन देखा बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे देखें देखें उस्टॉक्स उनके तो बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है जनता जनता अदानी जी को मोधी जी से डाइरेक्टली को रिलेट कर रही है मोधी जी की हार होती है स्टॉक मार्केट कहता है भाई आप मोधी जी गए तो अदानी जी गए मतलब डाइरेक्ट the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want mr. Narendra Modi and mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the Constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the Constitution or ant mein aapko keh dhun ki isko bachane ka kaam hi Hindustan ke sabse gharib logo nne kiya hai sabse gharib logo nne kiya hai mazdoor ho nne kiya hai kisahan ho nne kiya hai dalet ho nne kiya hai adivasi ho nne kiya hai pichdho nne kiya hai in logo nne is constitution ko bachaya hai is constitution ya constitution dyesh ki dyesh ki awaz hai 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 इसको नहीं बचाया छुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूं उनसे कहना चाहता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वायदे किये थे हम वो वायदे आपके लिए पूरा रहेंगे जाती जनगरना महलक्ष्मी ये हमारे वायदे हैं थन्यवाद शुक्रिया राउल जी अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लेंगे एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट शांत हो जाईए प्लीज शांत हो जाईए प्लीज शांत हो जाई एक मिनिट शान्त हो जाईए एक मिनिट खरके जी और राहूल जी आपका चार पांच सवाल लेंगे एक मिनुंट चिलायेगा मथ प्लीज चिलाये इंक राहूल जीर राहूल जीर दो tuoh कि अइनियान चैना हो एक इनकाड़ गार्टी बिस्टर्ने हाग परिजिड पार्टर्ने इन अग्यूट काड़्यार्ट ढेंगे त्पट्टी ए्ट्ट्ट्रोच्ट्ट इडिवेग्यूट के अगॉन्देट इसे अट कि अज़िए मुंद्ट इंग अगॉट्गेग्ट दे And these questions will be raised there, and they will be answered there. We respect our alliance partners, and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, आप के कह रहे हैं कि ये हिंदुस्तान के गरीब की जीत है, समिधान बचाने की जीत है, तो अगर आप लोग विपक्ष में बैठते हैं और सरकार बनाने की पहल नहीं करते हैं, क्योंकि नमबर्स NDA और India Alliance तो को जादा नहीं है, और अगर पहल नहीं करते हैं, तो कैसे उनको आप जो है आगे उनका हग दिलाने के लिए आगे आप आएंगे? वो ही सवाल आप मतलब दूसरे तरीके से पूछ रहे हो, कल डिसाइड होगा, इंडिया गटबंधन की मीटिंग है, कल हमारा लाइन्स डिसाइड करेगा, बड़ी फाइन लाइन है, तो जो इंडिया गटबंधन डिसाइड करेगा, उस पे हम एक्शन लेंगे. सर, खरगे साथ भी आपसे पूछना चाहते थे, कि यहाँ पे बीजेपी में जश्न हो रहा है, और उनके साब से एंडिया को मिजॉरिटी मार्क से उपर मिला है, तो एंडिया सरकार बना रही है, तो यहाँ पर क्या आपको लगता है कि आपने का नैतिक अधार पर प्रधान मंति नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए, क्या आपको लगता है कि बीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके, और क्या खुद नरेंद मोदी को यह फैसला लेना चाहिए? देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने स्पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखिएंगे सारे स्टैटेजीज अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी जराम जी खरगे साब ने का कि हम जनादेश को स्विकार करते हैं जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बढ़ाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूँगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेकिए